नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा रक्त प्रदर या फिर मासिक धर्म में अधिक रक्त स्राव होने पर किस तरह से आयुर्वेदिक इलाज किया जाए। माताएं बहनें जो मेरे चैनल को पहली बार देख रही हैं, उनसे अनुरोध है कि वो इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, आप उसे दबा के सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर करें। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर किसी से भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हर दवाई को तीन बार बोलूँगा ताकि माताएं बहनें जो है अच्छी से सुन लें और लिख लें। तो कापी पेन लेके तैयार हो जाइए। हर दवाई को तीन बार बोलूँगा। प्रवाल पिष्टी दस ग्राम, प्रवाल पिष्टी दस ग्राम, कहरवा पिष्टी दस ग्राम, कहरवा पिष्टी दस ग्राम, कहरवा पिष्टी दस ग्राम, गिलोय सत दस ग्राम, गिलोय सत दस ग्राम, गिलोय सत दस ग्राम, मुक्ता पिष्टी चार ग्राम, मुक्ता पिष्टी चार ग्राम, मुक्ता पिष्टी चार ग्राम। सभी औषधि को मिलाकर साठ पुड़िया बनाएं। प्रातः नाश्ते और रात्रि भोजन से आधा घंटा पहले जल या शहद, या पानी या तो शहद के साथ सेवन कर सकते हैं। आधा घंटा पहले आपको लेना है। अको अशोकारिष्ट 450 मिली, अशोकारिष्ट 450 मिली, अशोकारिष्ट 450 मिली। चार चम्मच औषधि को चार चम्मच पानी में मिलाकर सुबह और शाम भोजन के बाद सेवन करें। स्त्री रसायन वटी, स्त्री रसायन वटी, स्त्री रसायन वटी 40 ग्राम, स्त्री रसायन वटी 40 ग्राम। दो दो गोली प्रातः व साय भोजन के बाद गुनगुने जल से सेवन करें। लाजवंती पंचांग चूर्ण की एक ग्राम की मात्रा को लेकर प्रातः और साय घी में मिलाकर खाने से रक्त प्रदर और श्वेत प्रदर में लाभ होता है। तो उम्मीद करता हूँ जो मैंने आपको जानकारी दी वो ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।